दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका BPSC Concept Wallah के daily mains answer writing discussion में। आज जो हम डिस्कस करेंगे वो अपने वेबसाइट पे जो आंसर पोस्ट हुआ था डे 21 में, जो क्वेश्चन पोस्ट हुआ था कि what is BIMSTEC, differentiate it with SAARC and do you agree that in recent times India seems to give more importance to BIMSTEC. BIMSTEC क्या है, SAARC से इसका अंतर स्पष्ट करिए और क्या आप इस बात से सहमत हैं कि हालिया समय में भारत BIMSTEC को ज़्यादा महत्व दे रहा है। तो इस क्वेश्चन को हमको अटेम्प्ट करना है आज। हालांकि आपको इसका मॉडल आंसर भी मिल चुका है, लेकिन हमारा प्रयास रहता है कि हम समझाने की कोशिश करें किसी भी टॉपिक को, क्योंकि अगर आप बोल के किसी चीज़ को सुनेंगे फिर उसको लिखेंगे या फिर लिख के बाद में सुनेंगे तो आपको ज़्यादा दिमाग में वो जो है ना ज़्यादा समय तक रहता है। तो हम आज इसका आंसर लिखने का प्रयास करेंगे। तो पहले इसने पूछा है कि what is BIMSTEC, BIMSTEC है क्या, इसका SAARC से डिफरेंस क्या है। SAARC जिसको, जिसमें पाकिस्तान इंक्लूडेड है वो वाला याद रखें इससे SAARC. तो BIMSTEC और SAARC में डिफरेंस क्या है और अभी कुछ समय में इंडिया BIMSTEC की तरफ ज़्यादा क्यों झुका है SAARC को थोड़ा इग्नोर करके। तो शुरू करने से पहले मैं थोड़ा बताना चाहूँगा कि जब 2014 में सरकार बनी थी अभी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी की, उस टाइम पे SAARC के सारे देशों के जो हेड ऑफ द स्टेट हैं या हेड ऑफ द गवर्नमेंट हैं उनको बुलाया गया था ओथ सेरेमनी में। आप 2019 में जब देखेंगे तो 2019 में जो है ना BIMSTEC के लीडर्स को बुलाया गया था ओथ सेरेमनी में। आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं, आप इसी से प्रायोरिटी को समझ सकते हैं कि सरकार किसकी तरफ अपना झुकाव बढ़ाना चाहती है। देखिए फॉरेन रिलेशन में क्या होता है ना, आपके हाव भाव, आपके ढंग, आपके जो आपका स्पीच है, जो आपके प्रेस नोट्स हैं, उससे पता लग जाता है कि आपका इंक्लिनेशन किस तरफ शिफ्ट हो रहा है। तो उसी, अ, संदर्भ में हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। देखिए पहला है कि what is BIMSTEC, क्वेश्चन है कि what is BIMSTEC, ठीक है। तो इस तरह का जो भी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है या कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है तो उसको आप इसी से स्टार्ट करेंगे, this is a regional organisation, ठीक है। अगर एफ ए टी एफ रहता तो उसमें क्या बोलते हैं, this is an inter governmental organisation. तो इससे आप शुरुआत कर सकते हैं। ये एक यूनिवर्सल चीज़ है जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को डिफाइन करने के लिए।
that comprises of seven member states which are lying in the littoral and adjacent areas of Bay of Bengal. ठीक है, that is constituting a contiguous or that is constituting to be a contiguous regional unity. ठीक है, तो ये ऐसा चीज़ है ना, ये बताएगा कि ये सात मेंबर स्टेट्स का एक ग्रुप है जो बे ऑफ बंगाल एरियाज़ के आसपास लाई करते हैं और उस एरिया की रीजनल यूनिटी के लिए अपने आप को पुश करते हैं, रीजनल यूनिटी के लिए कंट्रीज़ को साथ में लेके आगे बढ़ती है। ठीक है, इतना समझ गए। अब सिर्फ इतना लिखने से काम तो चलेगा नहीं, इंट्रो में थोड़ा एक से दो लाइन और लिख देते हैं। हम क्या लिखेंगे कि इन इसके जो, इसका जो उदय हुआ, इसका स्टार्टिंग जो हुआ वो हुआ बैंकॉक डिक्लेरेशन से। बैंकॉक डिक्लेरेशन से हुआ कब? लेट नाइन्टीज़ में। अगर आपको एग्जैक्ट याद है उस टाइम पे तो बढ़िया बात है, नहीं बात है अगर याद नहीं है तो आप सीधा लेट नाइन्टीज़ लिख दीजिए, चलेगा। <clears throat> Having its headquarters at Bangladesh. ठीक है, आप चाहें तो आप बॉडी जब लिखेंगे तो बॉडी में आप चाहें तो इसकी इवोल्यूशन को भी लिख सकते हैं। काफ़ी लोगों ने लिखा है, मैंने देखा जो आंसर्स अपलोड हुए हैं। इवोल्यूशन में आप इसकी एक टाइमलाइन बना सकते हैं, इसका जन्म कौन से सेशन में कैसे हुआ, क्या हुआ, बस एक बॉक्स बना के आप टाइमलाइन डाल दीजिए, इसमें आप उसको डाल सकते हैं। मैं यहाँ इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने आंसर में इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, आप ये भी कर सकते हैं क्योंकि आप जानते हैं MAINS Answer writing जो है ना क्रिएटिविटी का एक फॉर्म है, कुछ भी सही या गलत नहीं होता है। आप जो भी कुछ ऐड कर सकते हैं, आप जो भी कुछ निकाल सकते हैं, आप अपने शब्दों को किस तरह से वहाँ पेश कर सकते हैं, वही MAINS Answer writing की एक बेहतरीन, कहें तो एक बेहतरीन कला है ये। मैं जो इसमें आगे बढ़ूंगा ना, <clears throat> BIMSTEC में पूछा what is BIMSTEC, तो मैं BIMSTEC का मैंने डेफिनेशन दे दिया। ठीक है, BIMSTEC के मैंने लिख दिया कि इसका उदय कब हुआ, फिर मैंने लिख दिया इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। अब मैं इसके प्रिंसिपल की बात कर लूँगा। इसका जो प्रिंसिपल है ये किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है। होता है ना, आपकी प्रिंसिपल क्या, ऑनेस्टी है, आपके प्रिंसिपल इंटीग्रिटी है, आप जो है झूठ नहीं बोलते हैं, ये आपका प्रिंसिपल है। तो उस तरह से BIMSTEC का प्रिंसिपल क्या है, तो अगर BIMSTEC की वेबसाइट पे आप जाएंगे तो अब उसके आपके आपको उसके <clears throat> पांच प्रिंसिपल्स मिलेंगे। ठीक है, पांच प्रिंसिपल्स में पहला है सॉवरेन इक्वालिटी, दूसरा है टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, तीसरा है peaceful coexistence and mutual benefit, Non interference in internal affairs, उसके बाद है पॉलिटिकल इंटरडिपेंडेंस। ये पांच जो है ना प्रिंसिपल्स हैं BIMSTEC के, ये मैं इस फॉर्म में लिख दूंगा। इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ना ही इसको मैं लिस्ट फॉर्म में लिखूंगा, मैं इसको एज अ डायग्राम यहाँ दिखा दूंगा। उसके बाद मैं इसके ऑब्जेक्टिव्स को लिख दूंगा, ये भी जस्ट इन डायग्रामेटिक फॉर्म। <clears throat> अब चूंकि एक डायग्राम भी मैंने लिख दिया है, अब मैं क्या करूंगा, इसको मैं लिस्ट में लिखूंगा। मेरे पास दोनों ऑप्शन है, मैं इसको लिस्ट में भी लिख सकता हूँ, मैं इसको डायग्राम में भी लिख सकता हूँ। बस चूंकि मैंने डायग्राम यूज़ कर लिया है, इसके लिए मेरी प्रायोरिटी रहेगी कि मैं इसको लिस्टिंग करके लिखूँ, तो थोड़ा प्रेजेंटेशन इंप्रूव हो जाएगा। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है? ऑब्जेक्टिव्स में आएगा रैपिड इकोनॉमिक डेवलपमेंट। तो पहला जो हम लिखेंगे वो लिखेंगे रैपिड इकोनॉमिक डेवलपमेंट। उसके बाद दूसरा हम कोशिश करेंगे लिखने का assistance to each other. Each other में कौन कौन है? ईच अदर में India, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Myanmar, Thailand और श्रीलंका। तो ये लोग जो है ना अपने आप को असिस्टेंस करेंगे, ईच अदर असिस्टेंस करेंगे in the form of training and research. तीसरा पॉइंट लिख दूंगा मैं कनेक्टिविटी का। इससे क्या होगा, कनेक्टिविटी से एम्प्लॉयमेंट जनरेशन बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन बढ़ेगा and this will improve transport and communication. फिर जो है ग्लोबल कॉपरेशन बढ़ेगा, ग्लोबल कॉपरेशन जो है वो बढ़ेगा। फिर रीजनल इंटीग्रेशन। मैंने इतना मेंशन कर दिया कि इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, इसके प्रिंसिपल्स क्या हैं, और साथ में छोटा सा डिफाइन कर दिया। ये मेरा एक पेज कवर कर लेगा समहाउ, ठीक है। तो मेरा जो फर्स्ट पार्ट है what is BIMSTEC अभी कंप्लीट हुआ है, लेकिन थोड़ा और इसमें डाल सकते हैं अगर आपका, अगर आपके पास समय है और अगर आप लिखना चाहें तो एक पॉइंट और इसमें मेंशन कर सकते हैं, तो वो वैल्यू ऐड हो जाएगा। वो पॉइंट क्या हो सकता है? अब आप किसी चीज़ के बारे में बता रहे हैं और वो इंटरनेशनल रिलेशंस में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, तो आपको ज़रूरी है कि उसका इंपॉर्टेंस बताया जाए। आप चाहे उसको रेलिवेंस बोल लें, ठीक है, या फिर सिग्निफिकेंस बोल लें।
तो इसमें हम काफ़ी सारे पॉइंट्स मेंशन कर सकते हैं। जैसे पहला जो है, जैसा मैं लिखता सिलसिलेवार तरीके से कि ये जो है ना इंट्रा रीजनल कॉपरेशन का एक बहुत बढ़िया उदाहरण है और काफ़ी बूस्ट करता है, इंट्रा रीजनल कॉपरेशन में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और दो रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस जैसे SAARC है और एसियान है, इन दोनों के बीच की ये जो दो ग्रुपिंग्स हैं इनके बीच का कि जुड़ाव का काम करता है BIMSTEC. ठीक है, साथ में अगर देखें तो यही काम हम भी करना चाह रहे हैं, इंडिया की भी पॉलिसी इसी से कंजक्ट करती है, यहीं पे कन्वर्ज करती है। इंडिया की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है, नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है और एक्ट ईस्ट पॉलिसी है, कहीं ना कहीं यहीं से हम भी, यहीं पे हम भी कन्वर्ज करते हैं। ठीक है, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं। अगर कोई रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है तो आप जानते हैं कि उसका कुछ स्ट्रैटेजिक सिग्निफिकेंस भी होगा। स्ट्रैटेजिक सिग्निफिकेंस आता है उसके ज्योग्राफिकल लोकेशन से, या फिर उसका जो रोल है इंटरनेशनल अफेयर्स में, इंटरनेशनल ऑर्डर में, उससे भी आता है। तो सेकंड जो हो जाएगा वो हमारा geopolitical importance. Geopolitical importance, geopolitical importance में <clears throat> हम इसको कह सकते हैं कि चूंकि चाइना इंक्लूडेड नहीं है इसमें, तो can be a tool to counter China. हम इंडियन पर्सपेक्टिव में बोल रहे हैं। It can be a, a very good tool to counter China. अब इसका इंपॉर्टेंस हम न्यूमेरिकल टर्म्स में थोड़ा लिखेंगे कि आप याद किए होंगे कि 1.5 बिलियन पीपल है वहाँ पे, या 22% ऑफ ग्लोबल पॉपुलेशन है, या 2.7 ट्रिलियन जीडीपी है और 3.8 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है सारे कंट्रीज को मिला के लगभग। ये डेटा जो है 2020-21 का रहेगा। तो ये आप जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस में लिख सकते हैं। ठीक है, और आप एक और इस जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस में भी लिख सकते हैं कि this is a theatre of convergence. आपने देखा किसका, SAARC का है ना, एसियान का। ये क्या है, थिएटर ऑफ कन्वर्जेंस है, एक जगह आके मिल रहा है। <clears throat> ये वर्ड आप लिख सकते हैं थिएटर ऑफ कन्वर्जेंस, ये बहुत बढ़िया पॉइंट है। फिर आप लिख सकते हैं इसके इंपॉर्टेंस में कि जो कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो बनाए जाते हैं किसी भी सेक्टर को प्रमोट करने के लिए, जैसे ब्लू इकोनॉमी, मैरीटाइम सिक्योरिटी, इन सब जैसे मुद्दों को आगे बढ़ाने के लिए, बूस्ट करने के लिए, पुश करने के लिए BIMSTEC का काफ़ी अच्छा रोल है बे ऑफ बंगाल रीजन में। ठीक है, फिर अगर मैरीटाइम की बात हो रही है तो आप कनेक्टिविटी ना लिखें तो वो बिल्कुल ही अधूरा रह जाएगा। और एशिया में कनेक्टिविटी तो बहुत मैटर करता है। कनेक्टिविटी, इसमें आप तीन चार प्रोजेक्ट का नाम लिख देंगे, जैसे कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है, फिर एशियन ट्राइलेटरल हाईवे है, तीसरा बी बी आई एन है, बांग्लादेश भूटान <clears throat> जो कॉरिडोर है, फिर BIMSTEC का एक कोस्टल शिपिंग एग्रीमेंट भी है। आप देखिए कलादान मल्टी मॉडल जो है ये सब कुछ इंक्लूड करता है, कोस्टल वाला आपने दे दिया तो समंदर वाला भी दे दिया, फिर बी बी आई एन तो हमारा है ही बहुत बढ़िया। उसके बाद <clears throat> हमारा जो सेकंड पार्ट है क्वेश्चन का कि BIMSTEC SAARC का अल्टरनेटिव कैसे है, तो हम ये भी पॉइंट लिख देंगे कि this serves as an alternative to SAARC. इसका मतलब क्या हुआ कि किसी परीक्षा में आप दो कलम लेके जाते हैं, ठीक है, दो पेन लेके जाते हैं, क्यों लेके जाते हैं? एक फेल हुआ तो दूसरा यूज़ करेंगे। वैसे ही ये एशियन रीजन में SAARC अगर काम नहीं किया तो BIMSTEC काम करेगा, इसकी तरह भी ये काम करता है। आप उदाहरण में लिख दीजिए कि रिसेंट ब्रिक्स समिट जो हुआ था उसमें BIMSTEC का इतना रोल है कि BIMSTEC और ब्रिक्स का एक आउटरीच प्रोग्राम बनाया गया था। चूँकि इसमें चाइना है इसलिए उसको ध्यान रखते हुए बस एक आउटरीच प्रोग्राम बनाया गया था कि जो भी मेंबर इसके हैं और इसकी मीटिंग है उसमें अपना कुछ योगदान दे सके। यहाँ पे SAARC को नहीं बुलाया गया था। फिर है काउंटर टेररिज्म, काउंटर टेररिज्म और ट्रांसनेशनल क्राइम, इसमें इसका रोल बहुत अच्छा है। जो भी कंट्रीज़ हैं उनका पार्टिसिपेशन अगर होगा तो जो भी <clears throat> टेररिज्म रिलेटेड क्राइम्स है या जो ट्रा-, ऐसे क्राइम्स जो नेशनल लेवल पे होते हैं उस पे, उस पे थोड़ी लगाम कसी जा सकती है। उसके बाद रीजनल इंटीग्रेशन में ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। देखिए, किसी भी फैमिली का झगड़ा होता है और अगर बाहर वाला आके उसको कुछ करता है तो सारे फैमिली वाले गुस्सा आ जाते हैं, ये हमारे घर का मामला है, लेकिन आपस में भले कितने भी लड़े हुए हों, वही बात है एशिया के जो कंट्रीज़ हैं वो अगर आपस में साथ रहेंगे तो यूएस जैसा कोई भी बाहर से आएगा तो यूएस जो है वहाँ पे बाहर का आदमी हो जाएगा, तो साथ मिल के लड़ेंगे तो इनकी अलग एक आइडियोलॉजी बनेगी, एक अपनापन बनेगा रीजनल को लेके, रीजनल बेसिस को लेके।
ठीक है। और इस रीजनल बेसिस में इंडिया चाहता है ना अपना एक वर्ल्ड ऑर्डर में एक हेजेमनी इस्टेब्लिश करना, अपना एक इन्फ्लुएंस इस्टेब्लिश करना, और वो BIMSTEC के थ्रू हो सकता है, पॉसिबल है। इसके लिए BIMSTEC को भी ज़्यादा तरजीह, तरजीह दे रहा है ये। और किसी भी क्वेश्चन में आए तो आप अभी इन्वायरमेंट वाला एंगल मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस ले रहा है अभी। इम्पोर्ट एनवायरनमेंट एंड डिजास्टर मैनेजमेंट में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, कैपेसिटी बिल्डिंग क्या होता है, ट्रेनिंग देना। अगर किसी कोई कंट्री है जैसे मालदीव्स है, उसके पास उतनी ज़्यादा ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ नहीं है उनके नेवीज़ को ट्रेन करने के लिए, या फिर जो स्कूबा ड्राइवर्स हैं उनको ट्रेन करने के लिए, तो इंडिया उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करेगा, उनके मरीन पेट्रोल पुलिस को ट्रेन करेगा। फिर है डिजास्टर रिस्पॉन्स, अगर सुनामी आई, कुछ ऐसा आया, तो उसमें रिस्पॉन्स कैसा होना है, उसके लिए जो भी चार्टर्स बनने हैं, जो भी प्रिंसिपल्स तय होने हैं, जो भी एक्शन प्लान प्रिपेयर होना है, उसमें इंडिया हेल्प करेगा बाकी BIMSTEC कंट्रीज़ को, या BIMSTEC कंट्रीज़ जिनकी स्पेशलिटी है उसमें वो इंडिया को हेल्प करेंगे। तो इंटर रीजनल कॉपरेशन हो जाएगा वो, ठीक है। इसी के संदर्भ में आप लिख सकते हैं कि अभी जो सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स में एक साइन हुआ था हमारा, कोalition ऑफ डिजास्टर रिसिलिएंट, एक डिजास्टर रिसिलिएंट करके कुछ साइन हुआ था एक, आप देख लीजिएगा उसको, ठीक है। <clears throat> उसके बाद ठीक है, इतना पॉइंट तो हो गया। अब आप आ जाएंगे सेकंड पार्ट में, ठीक है। सेकंड पार्ट में क्या आएंगे कि why SAARC is being ignored, या why BIMSTEC, why India preferring, why India is preferring BIMSTEC instead of SAARC, instead of SAARC, ठीक है। आपके मॉडल आंसर में काफ़ी टैबुलेट करके इसको बना बताया हुआ है, आप देख लीजिए उसको, फिर आप लेक्चर देखिए, आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए क्या होता है, अगर आप समझिए कि डाइवोर्स क्यों होता है किसी भी शादी में, क्योंकि दो लोगों का जो रिलेशन है वो ठीक से नहीं बन पाता, तो तीसरे लोगों की एंट्री हो जाती है। वही चीज़ हुआ यहाँ पे, यहाँ दो लोग नहीं है बट एक इंटर रीजनल कॉपरेशन है। SAARC को जिस ऑब्जेक्टिव से बनाया गया था, SAARC was not able to nurture that cooperation, SAARC was not able to continue to nurture that cooperation South Asia में। चाइना जो है ना अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाता जा रहा था इस सब में, ये सब एरियाज में। तो इंडिया को लगा कि अगर हम अभी एक्शन नहीं लेंगे, कुछ ऑल्टरनेटिव नहीं ढूंढेंगे, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए आगे के टाइम पे। तो इसने BIMSTEC का सहारा लिया।
और BIMSTEC जो आप देखेंगे 2016 के बाद ज़्यादा प्रोमिनेंस में आया है। वो इसलिए भी क्योंकि इंडिया पे जो टेररिस्ट अटैक्स हो रहे थे काफ़ी रेगुलर इंटरवल्स पे, रेगुलर टाइम्स पे, तो उन टेररिस्ट अटैक से पाकिस्तान को जोड़ने के लिए और उसको इंटरनेशनल ऑर्डर में आइसोलेट करने के लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म था। ठीक है, अब देखते हैं कि SAARC फेल हुआ, ठीक है, लेकिन क्यों फेल हुआ, हाउ, क्यों नहीं, कैसे फेल हुआ, आप कैसे प्रूव करेंगे कि SAARC फेल हो गया अपने जो उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी था। आप देखेंगे कि जो भी मेंबर्स हैं SAARC के ग्रुप में, उनमें काफ़ी मिसट्रस्ट और सस्पिशन का बना हुआ रहता था। इंडिया को लगता था कि पाकिस्तान घुसपैठ कर रहा है, पाकिस्तान को लगता था कि इंडिया की रॉ जो है वहाँ ऑपरेट कर रही है बलूचिस्तान में। उसी तरह से बाकी कंट्रीज़ को भी लगता था कि इंडिया अपना बिग ब्रदर का एटीट्यूड ले रहा है। वो अलग बात है सेम कंट्रीज BIMSTEC प्लेटफॉर्म पे आई, लेकिन जो नहीं आई उनको ऐसा लग रहा था। उसके बाद strengthening regional cooperation, regional cooperation में स्ट्रेंथन करने का काम SAARC ने बिल्कुल भी नहीं किया, उल्टा इसने लूज करने का काम किया। कोई भी बड़े प्रोजेक्ट्स आए, कोई भी कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स आए, कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स आए, उनको रोकने का काम किया SAARC ने। जो मीटिंग्स थी उनकी, आप जानते हैं कोई भी कम्युनिकेशन गैप कहीं भी होता है तो दूरियां बढ़ जाती हैं। इनकी भी जो मीटिंग्स है ना वो काफ़ी इनएडिक्वेट मीटिंग हुई। ग्यारह बार पोस्टपोन्ड की गई मीटिंग्स को, ठीक है, और बायलैटरल मीटिंग्स को तरजीह दी जाने लगी बजाय मल्टीलैटरल के। कहने का मतलब जितने SAARC कंट्रीज हैं वो आपस में बैठ के एक टेबल पे बात करें, उसको ज़्यादा तरजीह ना दी गई बजाय इसके कि इसके जो कॉन्स्टिट्यूएंट मेंबर्स हैं वो आपस में बात करें। तो जब आपस ही बात करना है तो इसको क्यों रखना है फिर, ठीक है। फिर इसमें पाकिस्तान का बहुत बड़ा रोल था SAARC को फेलियर करने में, कि पाकिस्तान का जो एटीट्यूड था वो नॉन कोऑपरेटिव एटीट्यूड रहा है। अब सीधे बोलने से तो होगा नहीं, हमको प्रूव करना पड़ेगा आंसर में, सब्सटेंशिएट करना पड़ेगा एग्जाम्पल से। जो SAARC एमवीए एग्रीमेंट है उसको 2014 से उसने लटका के रखा है, मोटर व्हीकल एग्रीमेंट है। 2016 का जो SAARC सैटेलाइट प्रोग्राम था उसको भी पाकिस्तान ने गो अहेड नहीं किया, पाकिस्तान ने पार्टिसिपेट नहीं किया, तो वो प्रोजेक्ट धरा का धरा रह गया। फिर 2016 में जैसे ही पाकिस्तान ने उसके होस्टिंग की बात की, तो रिसेंट में जो टेररिस्ट अटैक्स हुए थे उसको लेके सारे कंट्रीज ने इनको बॉयकॉट कर दिया। ठीक है, तो इस तरह से पाकिस्तान जो है एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट बन गया SAARC के डिवीजन में, SAARC एक SAARC के बाहर होने में। ठीक है, ये पाकिस्तान वाला एंगल था। अब थोड़ा इंडिया का एंगल लेते हैं कि इंडिया का जो बाकी सारे कंट्रीज हैं जो भी SAARC में थे, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, आप देखेंगे कि इन सब के कंपैरिजन में इंडिया जो है ना ये काफ़ी एसिमेट्री रखता है। किस रेस्पेक्ट में एसिमेट्री रखता है? अपने ज्योग्राफिकल रीजन में बहुत बड़ा ज्योग्राफिकल एरिया है, इसकी इकोनॉमी बहुत स्ट्रेंथेंड है और कंटिन्यूस आगे बढ़ रही है, तो इसका जो इन्फ्लुएंस है ओवरऑल वो काफ़ी ज़्यादा है। इन्फ्लुएंस ज़्यादा होने के कारण वो क्या फील करते थे ना कि मेरी कोई गार्जियनशिप कर रहा है, ये वाली फीलिंग आने लगी छोटे छोटे कंट्रीज़ को। तो जैसे ही ये गार्जियनशिप वाली फीलिंग आने लगी तो they became disintegrating from it, वो इसकी बात नहीं सुनने लगे। नेपाल का मामला मसला याद होगा आपको, मधेशीज का जो इशू था, तो इंडिया ने ब्लॉकेज कर दिया था, तो वहाँ भी एक एलिगेशन लगाया गया था कि India is acting as a big brother. तो यही सब चीज़ें थी, छोटी छोटी चीज़ें जो अलगाव का कारण बन रही थी। सबसे बड़ा रीज़न, कोई भी आप ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, कोई भी आप ग्रुप बनाते हैं, कोई भी समूह बनाते हैं, उसमें अगर लोगों को समस्या होगी तो उनकी समस्याओं का समाधान का तरीका बताना चाहिए कि अगर आपकी वीडियो बफरिंग हो रही है तो अगर आप व्हाट्सएप नंबर, टेलीग्राम नंबर नहीं देंगे जहां पे आप इश्यूज़ को बता सकें, तो आपकी समस्याएं तो सुलझेंगी नहीं, तो अगली बार तो आप देखेंगे नहीं वीडियो को। तो यहाँ पे भी जो है ना वो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का जो मैकेनिज्म था ना वो मिसिंग था। तो जो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का मिसिंग रहेगा तो अगर दोनों में तकरार है तो कभी सुलह होगा ही नहीं। ठीक है, तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न था। फिर बायलेटरलिज्म, जैसे मैंने बताया, बायलेटरलिज्म काफ़ी बढ़ रहे थे। बायलेटरलिज्म मतलब दो कंट्रीज़ के बीच में ज़्यादा दोस्ती बजाय मल्टीलेटरल के। उसके बाद रिसोर्स शॉर्टेज का इशू हो रहा था और कोई अपना रिसोर्स कंट्रीब्यूट नहीं करना चाह रहा था ग्रुपिंग्स में। ठीक है, तो ये भी एक समस्या थी।
तो ये सब जो रीज़न है ना, आप लिख सकते हैं कि तो ये सब इश्यूज जो है ना, ये सब जैसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा था, क्वेश्चन पूछ रहा था कि इंडिया तरजीह तरजीह क्यों दे रहा है, आप क्या बात से सहमत है कि India seems to go more importance to BIMSTEC. तो आपको इस स्टेटमेंट को सपोर्ट करना था। तो आप लिखेंगे ना कि ये SAARC जो है उस टाइम पे बहुत बढ़िया रीजनल ऑर्गेनाइजेशन था, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स थी जिसके कारण SAARC अपने ऑब्लिगेशंस को फुलफिल नहीं कर पा रहा था। तो क्या सब क्या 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 प्रॉब्लम्स थी वो आपने लिस्ट कर दी, ठीक है। सिर्फ इतना करने से नहीं होगा, अब आपको लिखना पड़ेगा कि why BIMSTEC, how BIMSTEC is overcoming those challenges. SAARC जो प्रॉब्लम फेस कर रहा था उसमें BIMSTEC <clears throat> कैसे कोप कर पा रहा था, ठीक है। तो पहला चीज़ तो आप देखेंगे कि इसमें थाईलैंड इंक्लूड हुआ है। <clears throat> तो जो एशिया का ऊपर वाला रीजन है वहाँ कहीं ना कहीं इंडिया प्रोमिनेंस में था, इधर वाले रीजन में थाईलैंड प्रोमिनेंस में था। तो ये अपना अपना रीजन बना के रखे थे, फिर आपस में गुट में दोस्ती हो गई। तो क्या है, अच्छे से संगठित होकर रह रहा था चीज़, ठीक है। तो BIMSTEC जो है रीजनल जो स्ट्रेंथनिंग है या रीजनल कॉपरेशन का जो स्ट्रेंथनिंग मैकेनिज्म है वो अच्छे से डेवलप हो पा रहा था, क्योंकि दो रीजनल पावर्स जो हैं थाईलैंड और India, they were the direct partners. तो एक सेंस ऑफ कंफर्ट आ रहा था, इनको नहीं लग रहा था कि हमको ये इन्फ्लुएंस कर रहा है, इनको पता था कि थाईलैंड हमारे में से ही एक है जो हमको हम लीड कर रहा है, ठीक है। उसके बाद हुआ कि इसमें जो भी नेशंस थे ना वो फास्टेस्ट ग्रोइंग नेशंस थे। पाकिस्तान जैसा कोई फेल्ड स्टेट नहीं था, not can't say as a failed state but going in that direction. तीसरा हो जाएगा कि जितने भी कंट्रीज थे उनका जो इकोनॉमिक ग्रोथ था that was more than five percent, और SAARC कभी पाँच परसेंट, जो SAARC के कंट्रीज थे उस इतिहास के टाइम पे, उस टाइम पे SAARC कभी पाँच परसेंट से ज़्यादा बढ़ ही नहीं पाया था, ठीक है। उसके बाद जो भी समस्याएं उसमें थी उनको सुधारा गया, जैसे इनकी रेगुलर मीटिंग्स कराई गई, और और भी बहुत सारी चीज़ें हैं कि इसमें साउथ एशियन कंट्रीज़ को इंक्लूड करके जो बे ऑफ बंगाल का मेजर वाला रीजन है उसमें थाईलैंड को लगा के आप ये जो है ना ये तीन चार पॉइंट को थोड़ा ज़्यादा एक्सपैंड करके लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा भी तो नहीं है कि इसमें प्रॉब्लम्स नहीं होंगी, इसमें भी प्रॉब्लम्स होंगी, उसको बाद में देखेंगे। अभी इंडिया इंडिया क्यों इंटरेस्टेड है, इंडिया कैसे इंटरेस्ट हुआ, आपको कैसे प्रूव करेंगे कि इंडिया इंटरेस्टेड है BIMSTEC में। तो अब इसमें लिख देंगे कि इंडिया इंटरेस्ट इसलिए है कि सबसे पहले मैंने बताया कि 2014 में SAARC को बुलाया, 2019 में BIMSTEC को बुलाया।
उसके बाद जैसे ही उड़ी अटैक हुआ था उसके बाद तुरंत इंडिया ने एक्शन लेके SAARC में से पाकिस्तान को हटा दिया। मतलब हटाया नहीं, एज, एज अ सिंबलिज्म क्या किया कि एक दूसरे ग्रुप को पुश कर दिया कि भाई पाकिस्तान नहीं रहेगा उसमें, तो ये BIMSTEC बन गया। तो इस तरह से पाकिस्तान को आइसोलेट करने में कामयाब रहा। इंडिया की जो लुक ईस्ट पॉलिसी और एक्ट ईस्ट पॉलिसी है ना, that somewhere coincides, that where somewhere converges with the BIMSTEC. India का अपना इंटरेस्ट भी है। क्या इंटरेस्ट है? तो BIMSTEC का एनर्जी सेंटर खुला है बेंगलुरु में, BIMSTEC का बिजनेस काउंसिल खुला है। तो इन, इन ची-, इन दोनों के खुलने से जो है बिजनेस का जो लैंडस्केप है वो इंक्रीज होगा इंडिया में, ठीक है। तो इंडिया के अपने एनर्जी इंटरेस्ट है, इंडिया के अपने बिजनेस इंटरेस्ट है, ठीक है। उसके साथ साथ जो कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स है, कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इंडिया को मार्केट चाहिए, तो मार्केट देगा BIMSTEC, तो उसके लिए वो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हो गया कि एनर्जी इंपॉर्टेंट तो बात हमने कर लिया, कर लिया कि, अ, उसमें रखाइन स्टेट की बात आप कर दें, रखाइन स्टेट जो बांग्लादेश में है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रिजर्व है, तो उस रिजर्व को इंडिया आई कर रहा है, उसको नज़र में लगाए हुए है, इस कारण से वो BIMSTEC को हमेशा अपने साथ रखना चाहता है। तो ये सब सारे इश्यूज थे, लेकिन ऐसा नहीं है कि BIMSTEC भी काफ़ी बेहतर है, इसके साथ भी काफ़ी चैलेंजेस हैं। और ये चैलेंजेस क्या हैं? तो चैलेंज क्या है कि रिसेंट टाइम्स में अगर हम देखें, ठीक है, तो काफ़ी कुछ, काफ़ी कुछ ऐसा हो रहा है जो उसमें SAARC के साथ हो रहा था। तो पहला चीज़ तो मीटिंग वाला इशू था, थोड़ा रिसेंट में मीटिंग्स जो है ना थोड़े कम हो गए हैं, अब चाहे वो कोरोना ही रीज़न क्यों ना हो, लेकिन मीटिंग्स तो कम हुए हैं, अब चाहे चाइनीज़ इन्फ्लुएंस हो, कोरोना हो, जो भी हो। उसके बाद आपस में जो है ना, पहला रीज़न तो वो हो गया। दूसरा रीज़न हो गया कि जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है वो साइन नहीं हो रहा है इनके आपस के बीच में, कोई एक कॉन्क्रीट ट्रेड एग्रीमेंट साइन होना था। वो ट्रेड एग्रीमेंट से क्या है ना, ट्रेड बूस्ट होगा, ट्रेड बूस्ट होगा तो कल्चरल बूस्ट होगा, कल्चरल बूस्ट होगा तो एक दूसरे से जुड़ाव बढ़ेगा। फिर क्या है कि इसका परमानेंट सेक्रेटारिएट नहीं है। अगर परमानेंट सेक्रेटारिएट नहीं है ना तो हमेशा जो है ना ये, अगर देखिए परमानेंट सेक्रेटारिएट रहेगा तो क्या होगा, सारे कंट्रीज को बोला जाएगा तुम कंट्रीब्यूट करो, तुम कंट्रीब्यूट करो, तुम कंट्रीब्यूट करो। अगर परमानेंट सेक्रेटारिएट नहीं रहा तो क्या होगा, हमेशा ये रिसोर्स क्रंच में रहेगा। Resource crunch in form of money, in form of man power. तो ये सब चैलेंजेस हैं BIMSTEC के। तो instead of this challenges India can overcome, जो इनका इसका इतिहास रहा है इंडिया का रीजनल ग्रुपिंग्स को आगे बढ़ाने में, वो काफ़ी अच्छा इतिहास रहा है, ठीक है। तो श्याम शरण का एक स्टेटमेंट है, श्याम शरण इनका लिख सकते हैं कि BIMSTEC is the pivot to East, pivot to Act East Policy. This is the pivot to Act East Policy. और लिख सकते हैं कि our capacities and institutions lag behind our ambitions, thus this is the time to move from the event driven approach to revitalizing this platform. Shyam Saran ji का कहना है कि our capacities and institutions are lagging behind our ambitions, तो ये समय है कि we have to move from the event driven approach to revitalizing this platform. ठीक है, तो अगर आप चाहें इतना सफिशिएंट हो जाएगा, अगर आप चाहें तो एक वे फॉरवर्ड लिख सकते हैं कि इंटरनेशनल रिलेशंस में इंडिया के जो भी यूनिवर्सल वे फॉरवर्ड्स हैं वही हम इसमें मेंशन कर देंगे। क्या कि इंडियन लीडरशिप को असर्ट करना होगा, कैसे, जैसे वैक्सीन मैत्री प्रोग्राम चलाया, ऑपरेशन गंगा चलाया, इस टाइप से चलाना पड़ेगा। जो भी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं विदेश में उनको फास्ट ट्रैक करना पड़ेगा, प्रोजेक्ट डिलीवरी को फास्ट करना पड़ेगा। कनेक्टिविटी को इन्हांस करने के लिए और भी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स को प्रपोज करना पड़ेगा और उसमें अपनी फंडिंग को बढ़ाना पड़ेगा, एक लीड रोल लेना पड़ेगा उसमें। जो ट्रेड एग्रीमेंट्स हैं उसमें भी बूस्ट करना पड़ेगा सो that China को जो है ना उसमें पीछे किया जा सके, चाइना की जगह पे इंडिया को आगे बढ़ाया जा सके। तो ये सब चीज़ें थी। अब आप कंक्लूज़न में लिख देंगे कि इंडिया का बहुत पुराना इतिहास रहा है अपने साथ में लोगों को लेकर चलने का, लेकिन कुछ वजह से, कुछ नेबरहुड की वजह से, कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट की वजह से वो नहीं कर पाता है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हम आगे नहीं बढ़ सकते अगर साथ मिल के चलें तो। अगर आप चाहें तो ये श्याम सरन जी का स्टेटमेंट जो मैंने बताया वो आप लिख सकते हैं, या फिर this is the pivot to Act East Policy उसको लिख सकते हैं। ये सब लिख के आप कंक्लूड कर देंगे तो एक अच्छा आंसर बन जाएगा। ये इसका मकसद ये नहीं था इतना बताने का कि आपको एग्जैक्ट आंसर बताया जाए, इसका मतलब ये था कि आपको स्ट्रक्चर समझाया जाए, आपको थोड़ा कंटेंट बताया जाए और आप जो SAARC और BIMSTEC वाला मुद्दा है ना इसको थोड़ा समझें पॉइंट्स से। ठीक है, तो होप आप अच्छे से समझ गए होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।